हेलो दोस्तों, माता सरस्वती किचन के नए वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं रेनू अवस्थी आप सभी लोगों को anant chaturdashi की हार्दिक शुभकामनाएं देती हूं। दोस्तों, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। anant chaturdashi के अवसर पर हम आप सभी लोगों के लिए बनाने जा रहे हैं आलू की कचौड़ी। आइए वीडियो में चलते हैं। पैन को गरम कर लिया है और यहाँ पे हमने जीरा, सौंफ और ग्रेट करी हुई अदरक हमने जो है इसको भूनना शुरू किया है। इसमें हमने हल्की सी हींग भी डाल दी थी और बारीक चॉप हरी मिर्च हमने ऐड कर दी है। और इसके बाद इसमें हम आलू कसी हुई जो हैं बॉयल्ड आलू, इनको हम भून लेंगे। इसका भरावन कचौड़ी का तैयार करेंगे। ये देखिए सही ढंग से इनका कलर बदलने लगा है। अब ये भून करके ब्राउन होने लगी। यहाँ पे हमने गरम मसाला और पिसी हुई धनिया हमने ऐड कर दी है, जो कि इसके टेस्ट को इन्हेंस करेगी। और इसको सही ढंग से चलाते रहें जिसमें पैन में चिपक ना जाए। और इसमें स्वादानुसार हमने नमक ऐड कर दिया है और इसको सही ढंग से मिला देते हैं हम। इसको सही ढंग से भूनते रहें। देखिए अब धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लगा है। ये देखिए अब इसमें हमने लेमन जूस इसमें ऐड कर दिया है। एक पूरा लेमन हमने इसमें निचोड़ करके डाला है। बीज निकाल दिए हैं क्योंकि बीज जाने से टेस्ट ख़राब हो सकता है। यहाँ पे हमने क्रश करके अजवाइन आटे में डाल दी है। कचौड़ियों के लिए हम आटा गूँथेंगे। इसमें हमने नमक डाल दिया है और मोयन के लिए हमने सफिशिएंट अमाउंट हमने एक चम्मच रिफाइंड तेल ऐड कर दिया है। और इसके बाद इसको बड़े आराम से हम सॉफ्ट आटा गूँथ लेंगे और इसके लिए बैटर तैयार हो जाएगा गूँथने के लिए आटा। और इसके सॉफ्ट आटा अभी इसको रेस्ट कराने के लिए थोड़ी देर रख देंगे। देखिए रेस्ट कराने के बाद ये आटा फूलने लगा, स्पंजी हो गया है। अब यहाँ पे हम पेड़े काट करके और लोई तैयार करेंगे और इसको जो है हाथ से ही इसमें कचौड़ियों का भरावन जो हमने तैयार किया था आलू का, वो भर देंगे।
बड़े आराम से। इसमें देखिए कितना अच्छा लग रहा है, इसमें हरी मिर्च दिखाई पड़ रही है, नेचुरल टेस्ट आ रहा है। और इसमें हमने हल्दी वगैरह नहीं, जैसे समोसे का ऑथेंटिक टेस्ट होता है उससे बेटर टेस्ट कचौड़ी का आता है। और जब इसमें सौंफ पड़ जाती है तो अपने आप जो है बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है और जो कचौड़ियों का आलू का भरावन है बहुत टेस्टी हो जाता है। इस तरह देखिए बड़े आराम से हमने दबा दबा के, हाथों में भी थोड़ा सा तेल लगा लें, जिससे जो है वो आपका आटा वैसे भी उसमें मोयन पड़ा है, चिपकेगा नहीं, लेकिन थोड़ा सा हैंडल करने में आसानी रहती है। अब यहाँ पे हम डीप फ्राई करेंगे। तेल हमारा ऑलमोस्ट गर्म था और इसको सही ढंग से लो मीडियम फ्लेम पे हम सेंक लेंगे। देखिए यहाँ पे गोल्डन ब्राउन कलर धीरे धीरे हमारी कचौड़ी का चेंज होने लगा है और आप सभी लोगों के लिए टेस्टी कचौड़ी तैयार हो रही है। दोस्तों जिन जो लोग हमारे चैनल को अभी नया नया देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें, जो लोग देख रहे हैं वो अपने फ्रेंड और रिश्तेदारों में शेयर करें, ताकि MATA SARASWATI KITCHEN को आपके द्वारा ये जो सपोर्ट है शेयर का, लाइक का और आपके जो कमेंट हम लोगों को मिलते रहते हैं उससे हम प्रेरित होते हैं नए नए इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने के लिए। और सब्सक्राइब आप करते हैं तो हमें प्रोत्साहन मिलता है, हमको और ताकत मिलती है कि हम अच्छे वीडियो बनाएं। लीजिए दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए टेस्टी कचौड़ी anant chaturdashi के अवसर पर आप लोगों के लिए है। चाय के साथ इसका आनंद लें। अचार हमने रखा हुआ है, हमने जो है हरी मिर्चों को भी तेल में फ्राई कर लिया था और उसमें नींबू और काला नमक डाल करके ऐड कर लिया। बहुत टेस्टी ये मिर्चें होती हैं। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए।